Hi everyone, so quickly discuss कर लेते हैं यहाँ पर पाँच टेस्ट के बारे में। तो रिसेंटली भी टोटल अभी पाँच टेस्ट चल रहे हैं इस वीक, तो उनके बारे में मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे Amdocs की। तो देखो Amdocs के ऊपर मैंने वीडियो डाली थी। अब जो लोग वीडियो को मिस कर देते हैं या जल्दी अप्लाई नहीं करते हैं उनके लिए यहाँ पर एक बड़ा लॉस हो चुका है, because Amdocs की तरफ के लिए मैंने काफ़ी बड़ी वीडियो अपलोड करी थी और आप देख सकते हो Amdocs की तरफ से यहाँ पर रिस्पॉन्स आ चुके हैं for Amdocs software test engineer. और ये थोड़े बहुत लोगों के लिए नहीं आए हैं, बहुत सारे लोगों के लिए आए हैं, बहुत सारे लोगों के। अब तो लिंक एक्सपायर हो चुकी है और मुझे खुद एक्सपेक्टेड नहीं था, मैंने खुद बोला था कि कम लोगों को रिस्पॉन्स आएगा, बट बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पर मेल गया है। टेस्ट होने वाला है, तो एक तरीके से काफ़ी बड़ी हायरिंग ये बन गई है, ठीक है। इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले इसमें सिक्सटी परसेंट की रिक्वायरमेंट इन लोगों ने मांगी है, no break no gap, bachelor's degree in computer science वगैरह की रिक्वायरमेंट मांगी है, एंड रिक्वायर्ड एक्सपीरियंस में लिखा है जीरो टू सिक्स मंथ, ठीक है। टॉकिंग अबाउट this, इन लोगों ने इसमें एक चीज और मेंशन करी है that shortlisted candidate will receive the test link on twenty seventh January seven P M. Test will conducted on twenty ninth of January, ठीक है। और आप देख सकते हो, और ये ऐसा एक मेल रिसीव हुआ है बहुत सारे बच्चों को। अब ये देखो जो फर्स्ट टेस्ट है ये Amdocs का, और जो प्रोफाइल है वो आपकी टेस्ट इंजीनियर रहने वाली है, मतलब क्यूए से रिलेटेड आपकी रहेगी, ठीक है। प्रोफाइल काफी बढ़िया है। दूसरी बात, सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि Amdocs कंपनी वर्क करने लायक है, कंपनी काफी बढ़िया प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी है और इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। और अभी तक ना ऐसी कभी खबर आई है कि इन लोगों ने कैंडिडेट्स को ऑनबोर्ड ना किया हो या ज्वाइनिंग ना दी हो या फिर ये कंपनी ने कभी किसी को लटकाया हो, तो इस टाइप का बिहेवियर इस कंपनी ने नहीं किया है और ना ही ये लोग करते हैं। तो अगर आप इसको सीरियसली करते हो, प्रिपेयर करते हो और आप क्रैक कर पाते हो तो आपके लिए बहुत बढ़िया चीज हो जाएगी। So do not miss to to participate in the test and prepare well for it, okay. So पहला अपडेट अपना Amdocs के साइड है, ये हो गया। दूसरी बात कर लेते हैं Mitsogo की। तो Mitsogo की तरफ से भी काफी लोगों को यहाँ पर एप्टीट्यूड का असेसमेंट रिसीव हो चुका है, ठीक है। एप्टीट्यूड का असेसमेंट यहाँ पर रिसीव हो चुका है। अब देखो Mitsogo में सबसे पहले क्या होता है, आपका एक एप्टीट्यूड असेसमेंट कंडक्ट कराया जाता है और फिर आपके यहाँ पर इंटरव्यू शेड्यूल किए जाते हैं, ठीक है। तो आप में से जिन लोगों को भी यहाँ पर एप्टीट्यूड असेसमेंट आया है, सबसे पहले do it, ठीक है। उसके बाद अगर आप एप्टीट्यूड असेसमेंट में अच्छा कर पाते हो तो आपको यहाँ पर इंटरव्यू के मेल आना स्टार्ट हो जाएंगे within one to two weeks, इतना ये लोग टाइम लेते हैं और उसके बाद ये लोग मेल्स भेजना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। So you can also go for it, but एक चीज देख लेना, चेन्नई जॉब लोकेशन होने वाली है और चार लाख का आपका पे पैकेज होगा। Then talking about IBM, IBM की तरफ से एक बड़ा अपडेट यहाँ पर यह आ रहा है कि IBM back एंड डेवलपर, अगर आपको याद हो तो बैक एंड डेवलपर वाली जो पोजीशन थी उसके लिए यहाँ पर IBM की तरफ से कॉल्स गए हैं काफी सारे लोगों को। सो, जो इन ऑफिस इंटरव्यू है उसके लिए बुलाया गया है बैक एंड डेवलपर के लिए। दूसरी बात यह है, जो दूसरी पोजीशन थी एएससी, ठीक है, एएससी, उसके लिए ऑलरेडी बैंगलोर में इंटरव्यू हो चुके हैं, बैंगलोर में इंटरव्यू हो चुके हैं, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। और दूसरी बात यह है कि उन लोगों को यहाँ पर सिलेक्शन का भी मेल आ चुका है, सिलेक्शन का भी, जो लोग बैंक, जो लोग एएससी के इंटरव्यू के लिए जिन लोगों को इन्वाइट किया था, चाहे वो बैंगलोर हो या कोई भी जॉब लोकेशन के लिए जिनको बुलाया गया था, उनको यहाँ पर सिलेक्ट भी कर लिया गया है जिन लोगों का इंटरव्यू यहाँ पर हुआ था, ठीक है।
जो लोग वेट कर रहे हैं IBM ASE कोडनैक का जिनने एग्जाम दिया था, तो देखो अब चांसेस आपके हो गए हैं कम कि अब और भी लोगों को यहाँ पर मेल आएगा या सिलेक्शन का मेल आएगा। अब चांसेस हो गए हैं कम, क्योंकि देखो एक बार जब कुछ कैंडिडेट्स को सिलेक्शन मेल आ जाए ना तो चीज़ें फिर यहाँ पर डिफिकल्ट हो जाती हैं कि और लोगों को यहाँ पर अभी और मेल्स जाएंगे, ठीक है। Then talking about Cognizant interview, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो Cognizant के भी इंटरव्यू यहाँ पर हो चुके हैं इंजीनियर ट्रेनिंग प्रोफाइल के लिए। I think आप लोगों ने दिए होंगे या फिर आप लोगों का शेड्यूल हुआ होगा इंटरव्यू, जिन लोगों ने भी एप्टीट्यूड असेसमेंट को क्रैक किया था, ठीक है। तो अब आपको भी वेट करना है फॉर रिजल्ट। जैसे कि देखो सेम चीज हुई थी जीटी वालों के लिए, तो जीटी वालों को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया गया था within one to two weeks. तो जिन लोगों ने भी यहाँ पर इंटरव्यू दे दिए हैं ऑलरेडी, आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, एक से दो वीक में आपको पता पड़ जाएगा। और यहाँ पर रिजेक्शन मेल भी आते हैं, अगर आपको सिलेक्ट नहीं किया जाएगा तो आपको रिजेक्शन मेल भी आएगा। Then talking about Meesho, Meesho की एक और पोजीशन जो थी बिजनेस एनालिस्ट करके, उसकी हायरिंग हमने शेयर करी थी और उसके लिए भी यहाँ पर टेस्ट रिसीव हो चुके हैं बिजनेस एनालिस्ट पोजीशन के लिए। तो एक बहुत बड़ा अपडेट है। सो, जिन लोगों ने भी उसका टेस्ट दिया है उसमें उनको एसक्यूएल के क्वेश्चंस देखने को मिले थे और अब इस टेस्ट के बाद यहाँ पर मीशो में डायरेक्ट आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सो, अगर आपने अच्छा परफॉर्म किया है इस टेस्ट में, then you will invited for a interview. Okay, so these are all the updates for this week, all companies hiring. Okay, thank you so much for watching.